आज की इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको Flipkart से मंगाए गए किसी भी सामान को return करने का पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं और साथ ही मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि अगर आपने इसके पैसे पे कर दिए हैं तो वो पैसे आपको कैसे मिलेंगे, फिर चाहे आपने कैश ऑन डिलीवरी पैसा दिया हो या फिर आपने ऑनलाइन पैसा दिया हो, आपको वो पैसे भी कैसे मिलेंगे, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Flipkart से मंगाए गए किसी भी प्रोडक्ट को return करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर टैप करोगे आपके सामने ये पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको ऑर्डर पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपने जितने भी ऑर्डर इस ऐप से किए होंगे वो सभी आपके सामने आ जाएंगे। और अब आप यहाँ पर जिस भी प्रोडक्ट को रिफंड करना चाहते हैं उस प्रोडक्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इस प्रोडक्ट को रिफंड करना चाहता हूँ, मतलब return करना चाहता हूँ, तो सिंपली आपको इसी पर टैप कर देना है। उसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा जिसमें इस प्रोडक्ट की सारी डिटेल्स लिखी हुई होगी, जैसे ये प्रोडक्ट कितने रुपयों का है, इसका ऑर्डर आईडी क्या है, इसके अलावा आपको इसे कब तक return करने की पॉलिसी है। जैसे ये एक सितंबर को डिलीवर हुआ था, इसके बाद अगर मैं इसे return करना चाहता हूं तो इसे मैं आठ सितंबर तक return कर सकता हूं। अगर आठ सितंबर की डेट निकल जाती है तब मैं इस प्रोडक्ट को return नहीं कर पाऊंगा। तो return करने के लिए आपको return पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आप इनसे बात करना चाहते हैं, चैटिंग करना चाहते हैं इस प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो आप इस पर क्लिक करके चैटिंग कर सकते हैं, लेकिन return करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा जिसमें आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप इस प्रोडक्ट को क्यों return करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर कई सारे रीजन मिल जाएंगे, जो भी आपका रीजन हो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर आपका रीजन नहीं मिलता है तो आप इसकी क्वालिटी को यहाँ पर बता देंगे कि इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो आपको इसी पर टैप कर देना है। उसके बाद आपके सामने क्वालिटी की दो क्वेरी आ जाएंगी, आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट करेंगे और उसके बारे में आप कमेंट में लिख देंगे कि मुझे ये प्रोडक्ट अच्छा नहीं लगा है, मैंने यहाँ पर जैसी क्वालिटी सोची थी वैसा यहाँ पर क्वालिटी प्रोडक्ट की नहीं है। तो आप यहाँ पर अपने शब्दों में कुछ भी लिख देंगे इसी के बारे में और उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने दो तीन लाइनों में इसके बारे में लिख दिया है और उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे आपके सामने ये पेज आ जाएगा जिसमें आपके यहाँ पर दो ऑप्शन दिए जाते हैं। अगर आप इसकी रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं तब आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद इसकी जगह आपको दूसरा प्रोडक्ट मिलेगा। लेकिन अगर आप रिफंड करना चाहते हैं, आप दूसरा प्रोडक्ट नहीं लेना चाहते, तब आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे कंटिन्यू करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, मतलब अभी मैं इसको रिफंड नहीं कर सकता। तो इसका रीज़न दोस्तों ये है कि जो मैंने यहाँ पर ये प्रोडक्ट मंगाया है इसको मैंने यहाँ पर जो पैसे थे इसके कैश ऑन डिलीवरी में दिए थे, इसीलिए वो मेरे पैसे कहाँ पर दिए जाएं, इसी वजह से यहाँ पर कंटिन्यू करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। और यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप इसमें अपना एक बैंक अकाउंट ऐड कर दो और उसके बाद ये जो पैसे हैं ये उसी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। जब आपका ये प्रोडक्ट आपसे ले लिया जाएगा, मतलब डिलीवरी बॉय आपसे प्रोडक्ट ले लेगा और उसके बाद जो आप यहाँ पर अपना अकाउंट ऐड करोगे उसी में आपको पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। लेकिन इसी जगह अगर आपने इसके पैसे इस प्रोडक्ट को मंगाते वक्त पहले ही दे दिए होते, मतलब यू पी आई I D से जिस प्रकार से आपने इसके पैसे दिए होते, तब आपको ये तुरंत मतलब उसी में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाते और आपको यहाँ पर अपना नया अकाउंट ऐड करना नहीं होता। लेकिन जब आपका यहाँ पर प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा होता है और आप उसके पैसे कैश ऑन डिलीवरी देते हैं, तब आपसे यहाँ पर पहले ही बैंक अकाउंट को लिंक करा लिया जाता है और उसी में आपके पैसे भेज दिए जाते हैं। तो बैंक अकाउंट को लिंक करने के लिए आप यहाँ ऐड न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर अपने अकाउंट की सारी डिटेल्स डाल देंगे। ये सारी डिटेल आपको आपकी पासबुक में देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पर I F S C code डालेंगे अपनी बैंक का, उसके बाद अपना अकाउंट नंबर डालेंगे, कंफर्मेशन के लिए दोबारा डालेंगे, अकाउंट होल्डर का जो नेम है उसे आप यहाँ पर डालोगे, अपना मोबाइल नंबर डालोगे और ऐड न्यू अकाउंट पर क्लिक कर दोगे। अगर आपका कोई खाता नहीं है तो आप अपने फैमिली मेम्बर का भी खाता डाल सकते हैं, उसी में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। और जैसे ही आप यहाँ पर अपनी बैंक को ऐड कर देते हैं, then आपके सामने इसको return करने का ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसमें अपनी बैंक को ऐड कर दिया है। इस पर क्लिक करके आप इसे सेलेक्ट करेंगे और आपके सामने कंटिन्यू करने का ऑप्शन आ जाएगा। और जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे then आपका जो ऑर्डर है वो रिटर्न होने को लग जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके ऑर्डर को जैसे ही पिकअप किया जाएगा, मतलब लिया जाएगा डिलीवरी बॉय के द्वारा, तो उसके कुछ ही दिन के बाद, मतलब एक दो दिन के बाद आपके पैसे को आपकी बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा और आपको इसकी सारी डिटेल्स यहीं पर देखने को मिल जाएगी। जैसे जो आपका रिटर्न है वो सक्सेसफुल हो गया है, मतलब इसका ऑर्डर लग गया है। जो रिटर्न आईडी है वो भी आपको यहीं पर दिख जाएगी। इसको अप्रूव भी कर दिया गया है। और इसके बाद ये जो पैसे हैं ये आपको तब मिलेंगे जब ये प्रोडक्ट रिसीव कर लिया जाएगा डिलीवरी बॉय के द्वारा, और कब ये रिसीव किया जाएगा उसकी डेट भी आपको यहीं पर दिख जाएगी।